नमस्कार दोस्तों, डेली डाइजेस्ट में आपका स्वागत है। मेरा नाम अपर्णा अमन है। इस वीडियो में हम जिस विषय के बारे में बात करेंगे वो है Chandrayaan-3 lander. हम जानते हैं कि इससे पहले भी चंद्रमा पर भारत ने दो बार चंद्रयान 1 और चंद्रयान 2 के नाम से मिशंस भेजे हैं। इस दफ़ा जो है Chandrayaan-3 के मिशन के लिए ये काफ़ी ज़रूरी था कि जो उसका lander है उसका अच्छे तरीके से जो टेस्ट है वो उसको क्लियर कर ले। सो, खुशी की बात यह है कि Chandrayaan-3 ने जो है अपने इस टेस्ट को क्लियर कर लिया है। आइए इस वीडियो में हम Chandrayaan-3 के बारे में बात करें, ये जो टेस्ट है वो क्या है उसके बारे में भी डिस्कस करेंगे और इसका आने वाले दिनों में भारत का जो चंद्रमा पर मिशन है उसका, उसके लिए किस तरह से इसका महत्व होगा उसके बारे में भी बात करेंगे। सो, Chandrayaan-3 जो है याद रखिएगा ये तीसरा लूनर मिशन है। लूनर मतलब चंद्रमा होता है, तो भारत पर चंद्रमा के लिए ये तीसरा मिशन है, ठीक है। इसको जो है इसरो ने जो है ऑर्गेनाइज बनाया है और इसने ये कहा है कि Chandrayaan-3 ने E M I E M C test इसको जो है सक्सेसफुली इसके lander ने पास कर लिया है। तो ये टेस्ट क्या है और इसका महत्व क्या है ये यहाँ पे जानना जरूरी है। सो, जो EMI है ये इसका मतलब होता है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंटरफेरेंस टेस्ट और जो EMC है वो है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक कंपैटिबिलिटी टेस्ट। इन दोनों टेस्ट को जो है इस चंद्रमा 3 lander ने क्रॉस कर लिया है, ठीक है। अब किसी भी, कोई भी एक ऐसा मिशन जो चंद्रमा पर जाता है वो अगर इन टेस्ट में पास नहीं होता तो फिर जो है कोई ना कोई खराबी होती है। हमारे लिए अच्छी बात इसलिए है कि इसने लैंडिंग और ऑपरेशन इन दोनों से जुड़े ये E M I E M C test को पास कर लिया है, ठीक है। अब आपके मन में सवाल ये भी होगा कि अगर पास नहीं करता तो क्या होता। सो, अगर कोई भी lander ये एग्जा-, ये टेस्ट जो है क्लियर नहीं करता तो इसका ये मतलब है कि जो है टेस्ट है वो कंप्लीटली खत्म हो गया है और जो मिशन है वो अब डिस्ट्रॉय हो चुका है, कहीं पीछे जा चुका है, अब वो आने वाले दिनों में आगे नहीं बढ़ सकता है, ठीक है। और किसी भी, अ, इक्विपमेंट, किसी भी कंपोनेंट जो कि इंडिया से बाहर अंतर-, सॉरी, धरती से बाहर अंतरिक्ष में जा रही है, उनके लिए इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स को और उनके कंपोनेंट्स को ब्लॉक करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर ये नहीं कर पाते ना तो क्या होता है कि कंपोनेंट जो है उस पे इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स का बहुत ही ज़्यादा प्रभाव पड़ता है, जिसकी वजह से उसकी स्पीड, उसकी बनावट, उसका जो, अ, पावरफुलनेस है वो भी काफ़ी ज़्यादा अफेक्टेड हो सकता है।
So if emit doesn't blocks the EM waves range, the energy and the signals received, sent or produced in the component are disturbed. क्यों? क्योंकि इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स जो है अपने रास्ते में आने वाले किसी भी चीज़ को डिस्टर्ब करते हैं। तो अगर ये टेस्ट पास नहीं कर पाता तो ये कभी भी अंतरिक्ष में जा ही नहीं पाता। ठीक है, अब इससे भी बड़ी बात है कि अगर इस तरह का टेस्ट जो है उसको अगर फेल कर जाता है तो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स की वजह से जो सबसे बड़ा प्रॉब्लम होता है वो है मिसकम्युनिकेशन का। कोई भी स्पेसक्राफ्ट जो धरती से पृथ्वी तक जाता है, अगर उसमें कम्युनिकेशन टूट जाता है तो प्राय ऐसा होता है कि वो स्पेसक्राफ्ट कहीं अंतरिक्ष में खो जाता है और जो भी उसमें खर्च लगा है वो कम्प्लीटली बर्बाद हो जाता है। तो मिस कम्युनिकेशन हो सकता है और मिशन जो है वो कम्प्लीटली फेल हो सकता है इस टेस्ट को नहीं पास करने पे। ठीक है, तो अब जो है जैसे Chandrayaan-2 के समय हुआ था कि भारत का जो है कम्युनिकेशन टूट गया था और इस वजह से Chandrayaan-2 मिशन जो है भारत का वो फेल हो गया था। सो, ये जो मिस कम्युनिकेशन वाला इशू है वो अभी Chandrayaan-3 में नहीं होगा, इसकी पूरी गारंटी हो चुकी है इस टेस्ट के बाद। ठीक है, अब मैं अगर Chandrayaan-3 मिशन की बात करूँ, ये क्या है, तो Chandrayaan-3 मिशन भारत पर का चंद्रमा पर तीसरा मिशन है और इस मिशन के तीन मेन मॉड्यूल्स हैं। पहला है propulsion module, the rover module and the lander module. Propulsion means यहाँ से जाएगा, फिर जो lander है वो रॉकेट से बाहर निकलेगा। देन रोवर मॉड्यूल मीन्स कि वो उस सरफेस के चारों तरफ जो है एक यान के रूप में चक्कर लगाएगा and then the lander module की सब कुछ होने के बाद फाइनली वो चंद्रमा की सतह पर जाके लैंड करेगा, जिसके बाद ही जो है उसका जो भी, अ, कार्य होगा, चाहे चंद्रमा के सरफेस को ऑब्जर्व करना, वहाँ से जो है मटेरियल्स इकट्ठा करके नीचे लाना, ये सब काम जो है इस lander मॉड्यूल के बाद ही वो कर पाएगा। ठीक है, सो इस टॉपिक में इतना ही था। धन्यवाद।